हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे Sk electrical चैनल में। और आप के लिए फिर से मैं एक motor current को कैसे ज्ञात करते हैं, जो मोटर की करंट है वो हम कैसे निकालते हैं कि कितने एचपी की मोटर है वो उसका करंट कितना एचपी हो, कितना कर, कितना एम्पियर होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, जो मेरे चैनल पर नए हैं, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपका लाइक ही मेरा एक मोटिवेशनल है। कमेंट तो ज़रूर कर दीजिएगा, आपको अच्छा लगे तो कमेंट करिए, मेरे को बताइए, और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, जो भी मैं नया वीडियो डालूंगा आप तक पहुंच जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मोटर का कितने एचपी की मोटर है और कितना एम्पियर लेगी वो आज मैं आपको बता रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से। तो कृपया करके मैं थ्री फेस और सिंगल फेस का जो मोटर का जो करंट ज्ञात कैसे करते हैं वो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। देखिए सिंगल फेस की मोटर का मैं पहले आपको बताता हूँ कि सिंगल फेस की जो मोटर है उसका मैं आपको एक एचपी की मोटर के बारे में बताऊंगा। उस एक एचपी की मोटर का कितना लोड, कितना करंट लेगी अपनी एक एचपी की सिंगल फेस मोटर। ठीक है दोस्तों, अपन को आई मतलब करंट ज्ञात करना है। ये वोल्टेज है, ये कॉस फाई है। कॉस फाई का मतलब होता है पावर फैक्टर। हम पावर फैक्टर 0.8 लेके मान के चलेंगे दोस्तों, क्योंकि अधिकांश मोटर में 0.8 ही इसका पावर फैक्टर होता है जो इंडक्शन मोटर होती है उनमें। ठीक है दोस्तों, तो हम चलो स्टार्ट करते हैं कि हमको इस फॉर्मूले के हिसाब से कैसे हम इसका जो करंट है वो कैसे निकालते हैं। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो पावर है, जो किलो किलो वाट हो या एचपी हो, ठीक है दोस्तों, उसको क्या करना है, हमें वाट में कन्वर्ट करना है पहले तो। तो एचपी हो तो वाट में, अगर किलो वाट में हो तो भी वाट में एक बार पावर को को, को लेना है, ठीक है दोस्तों। एक एचपी का हो गया सात सौ छियालीस वाट हो गया, ठीक है। और जो अपना वी है, ये वोल्टेज है, अपना कितना वोल्टेज सिंगल फेस में आ रहा है, हम उसको मेजर करें या फिर उसको मेजर करके हम उस पर इसको बत लिख दें कि इतना वोल्टेज अपना, जैसे हम 220 वोल्टेज आ रहा है इसमें, ठीक है, सिंगल फेस का, ठीक है दोस्तों। तो मैंने और ये कोस फाई का मैंने बताया आपको 0.8 इसका पावर फैक्टर है, जो अधिकांश मोटर में 0.8 ही आता है। अब इसका फॉर्मूला में हम वोल्टेज में 220 लिख दिया, आई अपने को याद करना है, ठीक है, ज्ञात करना है आई सॉरी, और 0.8 इसका पावर फैक्टर हो गया, ठीक है दोस्तों। और हम इसको आई को इधर लेके आएंगे तो क्या है, पी ऊपर चला जाएगा और ये फॉर्मूला है जो ये पावर ऊपर चला गया और नीचे जो अपने 220 इंटू ज़ीरो पॉइंट एट को लिख देंगे, ठीक है दोस्तों। ये सिंगल फेस मोटर के लिए है दोस्तों। ये हमने आपको बताया था मैं वाट में कन्वर्ट करना है। इसका जो वाट होता है ये वन एच पी के सात सौ छियालीस वाट होती है। हम सात सौ छियालीस ऊपर लिख देंगे दोस्तों, जो अपना जो पावर है, जो वाट है। और 220 को हम अगर ज़ीरो पॉइंट एट से इंटू करेंगे तो वन सेवेंटी सिक्स आएगा, ठीक है दोस्तों। मैंने पहले कैलकुलेशन करके इसमें लिख दिया है और इसका जो एम्पियर आएगा मैंने इसमें कैलकुलेटर से मैंने पहले कैलकुलेट कर लिया है इसको, जो फोर पॉइंट टू थ्री इसका एम्पियर आएगा दोस्तों। सिंगल फेस के अंदर वन एच पी की मोटर में four point two three ampere आएगा, ठीक है दोस्तों। अब हम आपको बताएंगे थ्री फेस की मोटर होती है, वही हम एक एचपी का जो करंट लोड ज्ञात करेंगे इसमें भी, ठीक है दोस्तों। ये पावर मैंने बता इसमें ये रूट थ्री है जिसका ये फिक्स है value one point seven three two. ये क्या है, जो भी थ्री फेस अगर आज जहाँ भी दिख जाए आ, आपको तो अंडर रूट थ्री आएगा ही, जिसकी वैल्यू है one point seven three two, ठीक है दोस्तों। और हमने इसे पुट कर दिया इसमें फॉर्मूले में, आई को हम इधर ले लेंगे और पी को ऊपर ले लेंगे। एक एचपी की है जो अपनी मोटर सात सौ छियालीस वाट होती ही है, आपको पता है। तो हम पावर की जगह सात सौ छियालीस वाट पुट करेंगे, आगे लिख देंगे। अभी seven one point seven three seven three two into चार सौ चालीस, इसको आई तो अपने ज्ञात करना था ही, ज़ीरो पॉइंट एट अपन लिख दिया, ठीक है दोस्तों। और अपने क्या करना है, अब इसको हम कैलकुलेटर से की सहायता से हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। ये अपन ये इसका वाट आ गया सात सौ छियालीस और ये six zero nine point six अपना ये आ गया इसका कैलकुलेशन। अब अपन इसका कैलकुलेटर के हिसाब से मैंने ज्ञात करने पे आ गया है, ठीक है दोस्तों। अभी हम इसका सात सौ छियालीस में जो है उसको भाग दे देंगे। तो ये अपना जो वैल्यू आई इसकी, मतलब जो आपका करंट आया थ्री फेस के अंदर, वो one point two two ampere लेगी। यानी one point two two ampere अपना थ्री फेस सप्लाई के अंदर सिंगल फेस motor 1.22 एम्पियर लेगी। ठीक है दोस्तों, ये मैंने थ्री फेस का और ये सिंगल फेस का मैंने आपको बताया है। आप, मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। मेरे जो चैनल है उसमें आप कमेंट लिखकर मुझे अवश्य बताएं ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी और इसमें क्या-क्या कमियां हैं और क्या आप आगे मेरे से एक्सेप्ट रखते हैं, क्या सीखना चाहते हैं, तो मुझे बताइए। मैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर हाजिर होऊंगा। Thank you.